दोस्तों, कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, आरिफ और सारस की कहानी, ठीक है। आरिफ एक इंसान है, एक व्यक्ति है, ठीक है, और उनका जो दोस्त था वो एक पक्षी था सारस, ठीक है। वो उनको एक खेत में मिला था, उसके पैर में चोट वोट लग गई थी, तो वो क्या है उसको ले आए थे, उसका ट्रीटमेंट किया और वो दोनों की इतनी ज़्यादा मित्रता हो गई थी कि सारस जो पक्षी था वो पक्षियों के साथ नहीं जाता था, उनके साथ रहता था, उन्हीं के साथ खाना खाता था। अगर वो कहीं बाहर जाते थे तो उनके साथ उड़ता हुआ जाता था, ठीक है। इतनी ज़्यादा उनकी मित्रता हो गई थी, लेकिन अचानक से इनकी दोस्ती को न जाने किसकी नज़र लग गई और वन विभाग की टीम सारस को आरिफ भाई से ले जाकर दूर ले जाकर चिड़ियाघर में बंद कर दिया, ठीक है। लेकिन आज के टाइम पर सारस की कैसी हालत है वो मैं आपको आज की वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। देखिए, कानपुर चिड़ियाघर में सारस को बंद कर दिया गया है, ठीक है। और इनकी जो दोस्ती थी वो काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में आ चुकी थी और जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं यूपी के अखिलेश यादव जी, तो वो जब से सारस, सारस और आरिफ भाई से मिले, जभी से इन इनकी दोस्ती जो थी वो ज़्यादा चर्चाओं में आई, ठीक है। उसके बाद आरिफ और सारस की, सारस की दोस्ती को तोड़ दिया गया, अलग कर दिया गया दोनों को, और सारस को जो है वो कानपुर चिड़ियाघर में ले जाकर बंद कर दिया गया। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। देखिए, पक्षी और इंसान की जो दोस्ती होती है वो ऑटोमेटिक हो जाती है, ठीक है। अब उनकी दोस्ती इतनी ज़्यादा गहरी हो चुकी थी तो इसे तोड़ना नहीं चाहिए था यार, ये एकदम टूटने वाली बात है। वो पक्षी भी अंदर से टूट जाएगा, अपन लोग तो इंसान है, वो पक्षी भी अंदर से टूट जाएगा, ठीक है। मैं तो ये कहूँगा कि आरिफ भाई को उनका सारस वापस दे दिया जाए। और दोस्तों, आज के टाइम पर सारस की कैसी हालत है, यहाँ पर आप ये वीडियो देखिए। आरिफ भाई गए थे कानपुर चिड़ियाघर में, आरिफ भाई को देखते ही सारस जो पिंजरा होता है उसके अंदर ही झूमने लगा। यहाँ पर आप इस वीडियो में साफ-साफ देख सकते हैं, आरिफ भाई बाहर खड़े हैं और सारस अंदर आप देख सकते हैं किस तरीके से उनसे मिलने को, बाहर निकलने के लिए कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो पक्षी है वो काफ़ी ज़्यादा एकदम एक्साइटेड हो रहा है बाहर निकालने के लिए, उन, उनके साथ, मतलब उनका जो मित्रता थी उनकी वो अभी भी दिख रही है, ठीक है। अब ये मिलने गए उससे, ठीक है। तो मैं तो ये कहूँगा कि इनको अलग नहीं करना चाहिए यार, ये लोग ठीक है यार, सारस एक पक्षी है वो, आ, लेकिन इनकी जो दोस्ती हो चुकी है यार उसे तोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। और भी सारस हैं, और भी सारस हैं जो खुले में घूमते हैं, उनको भी उसमें बंद किया जाता है चिड़ियाघर में, ठीक है। एक सारस यही तो है नहीं, आरिफ भाई का सारस तो है नहीं, बाकी और भी सारस हैं जो खुले में घूमते हैं, उनको बंद क्यों नहीं किया जाता, इनके सारस को क्यों? इनका सारस इनके पास एकदम आज़ाद था, ठीक है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आरिफ भाई को उनका सारस मिल जाए। और दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ वो पक्षी है यार, पक्षी की भावनाओं को तो समझो, वो बाहर निकलने के लिए कितना ज़्यादा बेचैन है। लेकिन अब क्या ही कह सकते हैं।
मैं तो बस यही कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ये वीडियो जितने ज़्यादा लोगों के पास पहुंचेगी, हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद सभी लोगों को लगे कि हाँ भाई, आरिफ भाई का सारस उन्हें वापस करना चाहिए और उनको उनका सारस वापस मिल जाए। दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।